Hello friends, welcome back to my channel in JGD Education. Guys, आज हम आप लोगों के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस आंसर्स लेकर के आए हैं। सिलेबस अनुसार आप लोगों के क्वेश्चन दिए हुए हैं और according to ANM GNM BSc nursing and nursing officer. Okay, तो आज हम बात करने वाले हैं अपने इस टॉपिक पे। पहला क्वेश्चन देखिए आपकी स्क्रीन पर। मेरुदंड के अपूर्ण बंद होने का परिणाम है। Option A spina bifida, option B scoliosis, option C sinusitis, option D kyphosis. तो guys what is the right answer to मेरुदंड के अपूर्ण बंद होने का परिणाम कौन सा होगा? तो कमेंट कीजिए एनीबॉडी। चलिए, तो राइट आंसर हो जाएगा इसका option number A spina bifida. तो आप लोग मार्क कर लीजिए ऑप्शन नंबर ए को, स्पाइना बाइफिडा मेरुदंड के अपूर्ण बंद होने का परिणाम है। जी बिल्कुल, बहुत बहुत सही जवाब दे रहे हैं आप लोग, स्पाइना बाइफिडा ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इस क्वेश्चन नंबर टू। तो देखिए, कार्बन डाइऑक्साइड हीमोग्लोबिन से जुड़कर बनाती है, क्या बनाती है? Option number A deoxy haemoglobin, option B अपचयित haemoglobin, option C carbamino haemoglobin and option number D carboxy haemoglobin. तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो हीमोग्लोबिन से जुड़कर क्या बनाती है, पूछ रहा है क्वेश्चन में। तो गाइस यहाँ पर राइट आंसर होगा option number C carbamino haemoglobin. Okay, option number C is the right answer. चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने रहा स्क्रीन स्क्रीन पर। बिलीरुबिन का निर्माण क्या होता है? सॉरी, बिलीरुबिन का निर्माण किससे होता है? ऑप्शन ए हीम से, ऑप्शन बी ग्लोबिन से, ऑप्शन सी ट्रांसफेरिन से and option number D gastroferritin से। तो बताइए जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए, बिलीरुबिन का निर्माण किससे होता है?
तो right answer will be happen to option number A, haem से। बिलीरुबिन का निर्माण हीम से होता है। Next question, sickle cell anaemia है मतलब कौन सा रोग है? ऑप्शन ए ऑटोसोमल आनुवंशिक रोग, ऑप्शन बी एलोसोमिक आनुवंशिक रोग, ऑप्शन सी स्रावारोध प्रभाव एंड ऑप्शन नंबर डी पोषण संबंधी रोग। तो देखिए सिकल सेल एनीमिया है, ठीक, किस प्रकार का? राइट आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए ऑटोसोमल आनुवांशिक रोग। तो मार्क कर लीजिए ऑप्शन नंबर ए को, ऑटोसोमल आनुवांशिक रोग। चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की ओर। Next question number five, protein उपापचय का प्रमुख उत्पाद है। Option A iodine, option B urea, option C carbohydrate and option number D glycogen. तो प्रोटीन उपापचय का प्रमुख उत्पाद क्या हो जाएगा? आयोडीन, यूरिया, कार्बोहाइड्रेट और glycogen. What is the right answer? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन प्रोटीन उपापचय का प्रमुख उत्पाद जो है तो उसका राइट आंसर होगा आपके सामने ये रहा स्क्रीन पे, मार्क करते हैं। Option number B is the right answer, urea. Protein उपापचय का प्रमुख उत्पाद यूरिया है। Option number B is the right answer. Next question number six, आंख में प्रवेश करने वाली उच्च किरणें किसके द्वारा नियंत्रित होती हैं? ऑप्शन ए पुतली, English meaning pupil, option B परितारिका इरिस, ऑप्शन सी स्वच्छ मंडल cornea and option number D lens. तो आंख में प्रवेश करने वाली उच्च किरणें किसके द्वारा नियंत्रित होती हैं ये बताना है। तो वेरी सिंपल क्वेश्चन है आपके सामने। Option number B is the right answer, परितारिका। आंख में प्रवेश करने वाली उच्च किरणें परितारिका द्वारा नियंत्रित होती हैं। Okay, option B is the right answer.
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, किस क्रेनियल तंत्रिका की सर्वाधिक शाखाएं होती हैं? ऑप्शन ए वेगस तंत्रिका, ऑप्शन बी फेशियल तंत्रिका, ऑप्शन सी ट्राइजेमिनल तंत्रिका एंड ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। Option number A is the right answer, vagus तंत्रिका। वेगस तंत्रिका तंत्रिका की सर्वाधिक शाखाएं होती हैं। ऑप्शन नंबर ए वेगस तंत्रिका is the right answer. Next question number eight, let's start question number eight. किसके अतिरिक्त निम्नलिखित सभी वृक्क के कार्य हैं? ऑप्शन ए इरिथ्रोपोइटिन का निर्माण, ऑप्शन बी यूरिया का निर्माण, ऑप्शन सी जल संतुलन बनाए रखना एंड ऑप्शन नंबर डी अम्ल संतुलन बनाए रखना। तो देखिए जिसके अतिरिक्त वृक्क के कार्य हैं तो इनमें से कौन हो जाएंगे? Anybody tell me answer? Right answer होगा ऑप्शन नंबर। सर्वप्रथम क्वेश्चन को ध्यान से देखना है कि किसके अतिरिक्त निम्नलिखित सभी वृक्क के कार्य हैं, तो किसके अतिरिक्त हो जाएगा? तो गाइस आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर मुझे कमेंट करके बताइए कमेंट सेक्शन में, और मैं चेक करती हूँ। Next question number nine, HIV संक्रमण में कौन सी कोशिकाएं प्रभावित होती हैं? Option A eosinophil, option B basophil, option C thrombocytes and last option number D C D four C T. H I V संक्रमण में कौन सी कोशिकाएं प्रभावित होती हैं? तो वो है C D four T. Option number D is the right answer. Okay, जो एच आई वी संक्रमण में कोशिकाएं प्रभावित होती हैं। This is most important question for this exam. Scroll next question. Next question number ten, vitamin A prophylaxis किसका उदाहरण है? Option A primordial prevention, option B स्वास्थ्य रक्षण, ऑप्शन सी विशेष रक्षण एंड ऑप्शन नंबर डी विकृत से बचाव।
Option number C is the right answer, विशेष लक्षण। विटामिन ए प्रोफाइलैक्सिस विशेष लक्षण का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन, निम्न में से स्वास्थ्य विभाग का द्वितीय स्तरीय संस्थान कौन सा है? ऑप्शन ए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, ऑप्शन बी उप स्वास्थ्य केंद्र, ऑप्शन सी जिला अस्पताल and last option number D medical college. Right answer will be happen to option C जिला अस्पताल स्वास्थ्य विभाग का द्वितीय स्तरीय संस्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जननी सुरक्षा योजना कब शुरू की गई थी? जननी सुरक्षा योजना कब शुरू की गई थी? ऑप्शन ए अप्रैल 2005, बी जून 2007, सी अगस्त 2009 एंड ऑप्शन नंबर डी जनवरी 2002। तो जल्दी से मुझे बताइए कि जननी सुरक्षा योजना कब शुरू की गई थी? Right answer option number A April 2005 में। ठीक, बिल्कुल, जननी सुरक्षा योजना अप्रैल 2005 में। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन, किस वर्ष में राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य मिशन प्रारंभ हुआ? ऑप्शन ए 2013, ऑप्शन बी 2014, ऑप्शन सी 2015 and option number D 2016। तो किस वर्ष में राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य मिशन प्रारंभ हुआ था? तो ये बताना है। This is four option. Right answer will be happen to option number A 2013। 2013 में राष्ट्रीय शहरी स्वास्थ्य मिशन प्रारंभ हुआ था। Next question number fourteen, pink ribbon किससे संबंधित है? ऑप्शन ए फेफड़े का cancer, option B cervical cancer. Pink ribbon किससे संबंधित है? ऑप्शन सी स्तन cancer and option number D हड्डियों का कैंसर। तो ऑप्शन सी हो जाएगा राइट, यहाँ पे पिंक रिबन संबंधित है। Option number C will have right answer. Next question number fifteen, संक्रमण के फैलाव को रोकने व नियंत्रित करने हेतु एकमात्र महत्वपूर्ण तकनीक है। ऑप्शन ए, हाथों की स्वच्छता। ऑप्शन बी, डिस्पोजेबल दस्तानों का इस्तेमाल। ऑप्शन सी, मास्क का इस्तेमाल एंड ऑप्शन नंबर डी, उपकरणों का विसंक्रमण। तो यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हाथों की स्वच्छता। संक्रमण के फैलाव को रोकने व नियंत्रित करने हेतु एकमात्र तरीका है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, किसके द्वारा खाद्य पदार्थ का सैंपल लिया जाता है? ऑप्शन ए उपभोक्ता, option B sanitary inspector, option C police inspector and last option number D उपरोक्त में से कोई नहीं। तो किसके द्वारा खाद्य पदार्थ का सैंपल लिया जाता है? तो बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, जानना भी ज़रूरी है और exam related most important question भी है। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आप लोग मुझे जल्दी से बताइए कमेंट करके, फिर मैं बता रही हूँ। बिल्कुल राइट आंसर ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक, उपभोक्ता, सैनिटरी इंस्पेक्टर, पदार्थ सैंपल लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, पूर्ण विस्फारण के बाद ग्रीवा नलिका का व्यास हो जाता है। Option A six semi, option B eight, option C twelve and option number D ten. तो पूर्ण विस्फारण के बाद ग्रीवा नलिका का व्यास कितना हो जाता है? तो वो आपका टेन सेंटीमीटर हो जाता है। Option D is the right answer. Next question number eighteen, भ्रूण हाइपोक्सिया का मूल्यांकन होता है। ऑप्शन ए स्कैल्प रक्त सैंपलिंग से, ऑप्शन बी अल्फा फीटोप्रोटीन से, option C fetal heart monitoring से and last option number D A तथा सी दोनों। तो देखते हैं कि किससे किसका मूल्यांकन होता है। तो ऑप्शन डी राइट होगा, ए एंड सी दोनों, स्कैल्प रक्त सैंपलिंग से, फीटल हार्ट मॉनिटरिंग से। बिल्कुल राइट आंसर हाइपोक्सिया का मूल्यांकन हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, यह सभी अनुमानित चिन्ह तथा लक्षण हैं सिवाय, यानी किसे छोड़कर। तो ऑप्शन ए सुबह की मिचली, ऑप्शन बी बदलाव, ऑप्शन सी शीघ्रता and option number D Hegar चिन्ह।
What is the right answer? Please comments on right now for question number 19. Let's say right answer will be happen to option number D, Hegar चिन्ह। Okay, Hegar चिन्ह is the right answer, option number D. Next question number 20. निम्नलिखित को ज्ञात करने के लिए भ्रूण के हृदय की धड़कन सुनना जरूरी है, सिवाय ऑप्शन ए सकारात्मक चिन्ह, ऑप्शन बी जीवित या पोजीशन के निदान में सहायक है, ऑप्शन सी प्रेजेंटेशन तथा उसका एक प्रमाण है, and option D is the right answer, placenta previa. Placenta previa को ज्ञात करने के लिए हृदय की धड़कन सुनना जरूरी है। So right answer will be happen to option number D. Okay, next question. यह सभी मोलर प्रेगनेंसी के लिए जोखिम कारक है सिवाय option A haemorrhage, option B choriocarcinoma, option C sepsis and option D बारंबार। तो option D is the right answer, correct होगा ऑप्शन डी मोलर के लिए जोखिम कारक। तो देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, दौरों व सूजन द्वारा लाक्षणिक एक्यूट कंडीशन कौन सा है? Option A eclampsia, option B epilepsy, option C pre eclampsia and option D इनमें से कोई नहीं। तो बताइए कौन सा राइट आंसर होगा? देखिए right answer will be happen to option, option A eclampsia, दौरों व सूजन द्वारा लाक्षणिक एक्यूट कंडीशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 23, शिशु को माता-पिता द्वारा एचआईवी का संक्रमण लगने का सर्वाधिक जोखिम होता है। ऑप्शन ए गर्भाधान के दौरान, ऑप्शन बी जन्म के दौरान, ऑप्शन सी स्तनपान के दौरान एंड ऑप्शन नंबर डी जन्म के कुछ समय पश्चात।
Right answer option number B, जन्म के दौरान। तो ऑप्शन नंबर बी को लॉक कर लीजिएगा, बी राइट हो जाएगा यहाँ पे एच I we का संक्रमण लगाने का। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुक्राणु द्वारा मुक्त एंजाइम जो कि अंडाणु में प्रवेश में सहायक होता है क्या कहलाता है? Option A amylase, option B hyaluronidase, option C lipase and option D trypsin. Option B is the right answer, hyaluronidase. Hyaluronidase is the right answer, option number B. Okay, next question number twenty five, शराब के आदी एक मरीज का पुनर्वास करते समय सबसे महत्वपूर्ण कारक है। ऑप्शन ए सामुदायिक संसाधनों की उपलब्धता, ऑप्शन बी मरीज के परिवार का स्वीकार्यतापूर्ण रवैया, ऑप्शन सी मरीज की भावनात्मक एवं प्रेरक तैयारी एंड ऑप्शन डी मरीज की शारीरिक स्थिति का गुणात्मक स्तर। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे। तो एंड करते हैं आज के क्वेश्चन को यहीं तक। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर्स के साथ।
Like, share and comment.
तब तक बने रहिए हमारे channel पे and press the bell icon.
Please subscribe this channel.
Thank you so much my dear student, love you all.